हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी की भी स्टोरी कैसे देख सकते हैं और उनको पता भी नहीं चलेगा कि आपने उनकी स्टोरी देख ली है, उनको स्टोरी सीन बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आज की ट्रिक बहुत ही कमाल की होने वाली है, आपको इस वीडियो को बिना स्किप करके पूरा एंड तक देखना है। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हेल्पफुल वीडियो की और ट्रिक और टिप्स से रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो गाइस यहाँ पे जो है ना मैं आपको पूरा प्रोसेसिंग दिखा देता हूँ। सिंपल हम यहाँ पे जो है अपनी आईडी में जो है एक स्टोरी ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे ये वाली स्टोरी मैं यहाँ पे आपके सामने ऐड कर रहा हूँ। ये मैं यहाँ पे इसके बाद नीचे पे क्लिक करेंगे हम यहाँ पे, और यहाँ पे क्लिक करके हम इसको शेयर पे क्लिक करके डन पे क्लिक कर दिया मैंने, और ये कुछ टाइम में यहाँ पे ऐड हो जाएगी। थोड़ा लोड हो रही है हमारी स्टोरी, ये देखिए। तो यहाँ पे देखिए आप स्टोरी ऐड हो चुकी है। और इसके बाद गाइस मैं जो है अपनी दूसरी Instagram आईडी में लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से हम अपनी दूसरी Instagram आईडी ये है मेरी, इसमें मैं लॉगिन कर रहा हूँ। और यहाँ पे गाइस जो है अभी हम जो है होम पे आ जाएंगे। ये रही हमारा दूसरा अकाउंट और जो मैंने यहाँ पे अपनी स्टोरी अभी ऐड की वो यहाँ पे शो हो रही है। अभी गाइस हमें क्या करना है, हमें सिंपल अपना वाईफाई को ऑफ़ कर देना है। अगर आपका वाईफाई है या मोबाइल डाटा है आपका तो आपको वो ऑफ़ कर देना है, ठीक है। पहले आपको ऑफ़ कर देना है, उसके बाद जो है यहाँ पे हम उस, उस स्टोरी को सीन करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने स्टोरी सीन कर दी है। अभी यहाँ पे पूरा आप देख सकते हैं स्टोरी। उसके बाद हम बैक हो जाएंगे, ठीक है। मैंने स्टोरी देख ली है। अभी हम बैक से यहाँ पे दोबारा से पहले यहाँ पे हम जो है वाईफाई को ऑन कर लेते हैं। अगर आप चाहे तो अपना मोबाइल डाटा ऑन कर सकते हैं। वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। इसके बाद गाइस हम यहाँ पे अपने दूसरे अकाउंट में जहाँ पे हमने स्टोरी ऐड की थी वहाँ पे जाएंगे और मैं दिखाता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे मैंने रिलोड कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे सिंपल हम क्लिक करेंगे इसके ऊपर, तो यहाँ पे आपको साइड में दिख रहे हैं, यहाँ पे सीन आता है, स्टोरी सीन का किस किस ने हमारी स्टोरी देखी है। यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा है, तो मैंने स्टोरी देख ली है। तो इस तरीके से गाइस आप देख सकते हैं किसी की भी स्टोरी। और गाइस आपको बताना चाहता हूँ कि आप ओनली टेक्स्ट या फोटोज़ या इस तरीके के या जो भी स्टोरी होती है वो सब आप इस तरीके से देख सकते हैं। अदरवाइज़ जो वीडियो होती है ना, किसी ने वीडियो स्टोरी में डाल रखी होती है, वो आप नहीं देख सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। ये ट्रिक इसीलिए है कि किसी ने भी अपनी फ़ोटोज़ वगैरह या टेक्स्ट वगैरह ऐड कर रखा कुछ, तो वो सब आप देख सकते हैं यहाँ पे। और दोस्तों इसके अलावा मैं आपको एक और ट्रिक बताऊंगा स्टोरी कैसे देखते हैं किसी की भी, तो आपको मैं क्रोम ब्राउज़र में बताऊंगा, ठीक है। आपको अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना, ठीक है। और यहाँ पे जो है गूगल में आपको सर्च करना है इंस्टा डीपी स्टोरी व्यूअर, ठीक है, इंस्टा डीपी स्टोरी व्यूअर ये है, यहाँ पे सर्च कर लेना इतना गूगल में। फर्स्ट जो यहाँ पे साइट आ रही है ना, इस पर हम क्लिक कर देंगे सिंपल, और यहाँ पे हम आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम, जिसकी भी आप स्टोरी देखना चाहते हैं उनका यूज़र नेम आपको यहाँ पे सिंपल टाइप कर देना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपना दूसरी Instagram आईडी का यहाँ पे यूज़र नेम टाइप करूँगा। इसके बाद गाइज हम यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हमें जो है ना कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी Instagram आईडी देखने को मिल जाएगी। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा रिलोड हो रहा है। ये देखिए, आपको यहाँ पे अपनी आईडी जिसकी भी आप स्टोरी देखना चाहते हैं उनकी आपको यहाँ पे जो है यूज़र नेम और पूरी प्रोफाइल देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको जो भी स्टोरी यहाँ पे ऐड की होगी ना वो आपको नीचे देखने को मिलेगी। यहाँ पे देखिए, ये स्टोरी मैंने आपके सामने अभी ऐड की थी और यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों आपको पब्लिक के अकाउंट में ही आप देख सकते हैं किसी की स्टोरी, ठीक है। अगर प्राइवेट अकाउंट है तो उनकी आप नहीं देख पाएंगे। ये पब्लिक अकाउंट अगर किसी का है तो आप उनकी स्टोरी यहाँ से भी देख सकते हैं और डाउनलोड भी ईजिली आप कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे देखिए आप डाउनलोड का एक ऑप्शन है, यहाँ पे सिंपल क्लिक करके आप इसके ऊपर प्रेस करके इसको डाउनलोड इमेज पे भी क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope guys आपको ये समझ में आ गया होगा कि आप किसी की भी स्टोरी कैसे देख सकते हैं और उनको पता भी नहीं चलेगा, स्टोरी सीन उनको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो गाइस अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मुझे जहां से भी देख रहे हैं आपको उस जगह का नाम comment बॉक्स में ज़रूर लिखना है ताकि मुझे पता चले कि आप मुझे कहां कहां से देख रहे हैं। गाइस मैं मिलूंगा दोस्तों आपको एक नेक्स्ट हेल्पफुल वीडियो के साथ में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। सो नमस्ते दोस्तों।